नमस्कार मित्रों, मैं आपका मित्र दीपक तनेजा आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके सबसे लोकप्रिय चैनल Your Kaal Chakra। मित्रों, आदरणीय उत्तरा दीदी के साथ हम चित्रा नक्षत्र पे आज बात कर रहे हैं। चित्रा नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक या जातिकाएँ, उनके जीवन से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे आज वो हमें सिखाने वाली है। मैं आप सभी के सहयोग से उनका स्वागत करता हूँ। नमस्कार दीदी, आपका स्वागत है।
नमस्कार, नमस्कार दीपक जी। एक्चुअली चित्रा नक्षत्र जो है हमारे 27 नक्षत्रों में से 14वां नक्षत्र है, फोर्टीन्थ है। और इसके भी चूंकि ये दो राशियों में विभाजित है, दो चरण इसके कन्या राशि में है, प्रथम और द्वितीय चरण, और तृतीय और चतुर्थ चरण इसका तुला राशि में। तो इन दोनों में इसका जो व्यवहार है नक्षत्र का या इसके स्वामी का मंगल का, वो बदल जाता है। पहले ये बुध की कन्या राशि में दो चरण हैं, 23 डिग्री 20 मिनट से लेके और 30 डिग्री तक। यहाँ पर राशि स्वामी बुध है और नक्षत्र स्वामी मंगल है। इस तरह से हम इसको देखते हैं। अब शरीर के जिन अंगों पर इसका प्रभाव पड़ता है वो है बेली, पेट, हमारा निचला हिस्सा, हमारे पेट का निचला हिस्सा सबसे पहले प्रमुख रूप से। इसके अलावा जो खास प्रमुख प्रमुख रोग हैं वो ये हैं कि एक तो अल्सर पेट में, और तीखा और अचानक होने वाला दर्द, हैजे जैसी स्थिति, डिहाइड्रेशन वगैरह हो जाना, पेट में कीड़े भी हो सकते हैं, बेचैनी और खुजली रहती है, टांगों में दर्द रहता है और सूखा दर्द रहता है, जो मतलब पेट को हम पकड़े इतना तीखा दर्द भी हो जाता है कभी-कभी। या तो पेट में कीड़े हो जाते हैं या छोटे-छोटे कीड़े या रेंगने वाले जानवर काटने से भी घाव हो जाता है। ये इस तरह की जो छोटी-छोटी तकलीफें होती हैं, क्योंकि कन्या राशि है तो पेट की तो स्वामिनी है ही सही, और बाकी छोटे-छोटे कीड़े। अब इनकी मानसिक विशेषताएं हम देख लेते हैं। ऐसे व्यक्ति, क्योंकि मंगल और बुध यहाँ प्रमुख कारक ग्रह बने हुए हैं इस भाग विशेष के, तो व्यक्ति बुध के कारण थोड़ा कॉमेडी, मजाकिया स्वभाव का होता है, हास्य कला में निपुण रहता है, खुश रहता है, खुश मिजाज रहता है, खुद भी खुश रहता है, दूसरों को भी हंसाता रहता है, और हाथों का कुशलता से प्रयोग करता है। हाथों का व्यवहारिक होता है, प्रैक्टिकल होता है, व्यापारिक बुद्धि वाला होता है, व्यापार की उसे अच्छी समझ भी रहती है, ऊर्जावान रहता है मंगल के कारण, और वैसे भी बुध भी फास्ट मूविंग प्लैनेट है, तो दोनों ग्रह मिलकर इसको बहुत ही फास्ट, हर काम में हड़बड़ी वाला बना देते हैं। हिम्मत भी रहती है मंगल के कारण, शक्ति से भरपूर, एनर्जी लेवल भी इनका अच्छा रहता है। जो भी निर्णय लेने होते हैं वो फटाफट लेता है। एक चीज और रहती है इनकी कि ये टॉन्टिंग वे में भी बात करने के आदी रहते हैं, ताना मारना की आदत रहती है इनका, और तर्क वितर्क जरूर करेंगे, सीधे सीधे से कभी भी किसी चीज को नहीं मानते। इसके अतिरिक्त ये फूलों वगैरह के शौकीन भी होते हैं और सुंदर नेत्र, इनकी आंखें सुंदर रहती हैं अगर लग्न पर होता है तो, और इनके शरीर का अंग भी समु मतलब अनुपात में रहता है, बेडोल नहीं रहता शरीर, क्योंकि मंगल भी स्ट्रेट और स्मार्ट बनाता है और बुध भी स्लिम ट्रिम बनाता है, मोटा या भद्दे इस टाइप के अंग भी नहीं बनाता और शरीर का स्ट्रक्चर। अब हम देख लेते हैं व्यवसाय। व्यवसाय जो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तो सबसे पहले क्योंकि मंगल और बुध की युति हो गई, तो मंगल तो मशीनरी का है, बुध गणित का है, और दोनों मिलके इंजीनियरिंग या फिर प्रेस, प्रेस में काम करना या प्रकाशन, किसी भी प्रकाशन संस्था से जुड़ जाना। इसके अतिरिक्त ये लोग कंस्ट्रक्शन का काम भी अच्छा कर सकते हैं, भवन निर्माण, या फिर ब्रोकरेज, ब्रोकर का काम भी कर सकते हैं आराम से। या कई लोग ऐसे होते हैं, यदि राहु भी इसमें इन्वॉल्व रहता है कहीं ना कहीं, राहु सबलॉर्ड भी होए तो जेल में सामान सप्लाई करते हैं। इसके अतिरिक्त अगर लॉ का, लॉ की पढ़ाई करते हैं, कानून का ज्ञान प्राप्त करते हैं, तो क्रिमिनल लॉयर होते हैं, फौजदारी वकील, या फिर टैक्सेशन डिपार्टमेंट में, टैक्स डिपार्टमेंट में भी काम कर सकते हैं, उसमें सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स या फिर रेवेन्यू डिपार्टमेंट। इसके अतिरिक्त <clears throat> वित्त विभाग, फाइनेंशियल से जुड़ा हुआ जो भी विभाग रहता है रुपए पैसे से, उसमें काम कर सकते हैं। कोई फैक्ट्री भी कई लोग बना लेते हैं अपने लिए, या बिजली के विभाग से जुड़े रहते हैं। नहीं तो शनि यदि जुड़ता है तो माइंस, माइंस की खुदाई या सुरंगों की खुदाई, इससे भी जुड़ सकते हैं। और कई बार ये लोग सुरक्षा विभाग, सिक्योरिटी डिपार्टमेंट से भी जुड़े रह सकते हैं। बहुत सारे हैं इसमें, इनमें और तीसरा ग्रह क्या जुड़ रहा है उसको भी हमें देखना पड़ता है इनके साथ। कोई ग्रह यहाँ बैठा हुआ है क्या, या ये अगर दशम भाव पर है ये कस्ब और उसके साथ कोई ग्रह देख रहा है, या किस ग्रह की दशा चल रही है वो कनेक्टेड है, तो उसके हिसाब से डिसाइड होता है। और सेना का हिसाब किताब रखने वाला, क्योंकि कॉमर्शियल है इसमें बुध के कारण, या कॉस्ट अकाउंटेंट, ये भी काम वो कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आभूषण निर्माण का काम भी कर सकते हैं, गहने बनाना।
सोने के, चांदी के ये गहने, विशेष रूप से सोने, स्वर्ण। पेंटिंग, कई लोग पेंटिंग का भी करते हैं, उसमें कभी-कभी शुक्र भी इन्वॉल्व हो जाता है। शुक्र इन्वॉल्व होता है तो फिर गायन, लेखन, इत्र वगैरह के भी शौकीन रहते हैं। और बुध जो है वो गणित का तो है ही सही, इसके कारण बुध और चंद्रमा का यदि योग हो जाता है किसी तरह से सब लॉर्ड में भी, तो कपड़ा, कपड़ा निर्माण या कपड़े का काम, ये सब भी वो कर सकते हैं। हमने पिछले उसमें बताया है चंद्र और बुध में कि कपड़ा कपड़े से भी जुड़े हुए हैं ये। इसके अतिरिक्त यदि मेडिकल लाइन में जाते हैं, सूर्य जुड़ता है तो फिजिशियन, सिंपल फिजिशियन या नाक कान विशेषज्ञ जो होते हैं ना, ईएनटी से, बुध जो है इन सबका कारक। ये कुछ कुछ खास व्यवसाय हैं जो इन ग्रहों के योग हैं हमें बताते हैं। इसके साथ साथ हमें ये भी देख लेना चाहिए कि मंगल और बुध कहाँ पर स्थित हैं, किन किन भावों के स्वामी हैं, क्या उनकी दशा अंतर्दशा चल रही है, क्योंकि जब व्यक्ति पढ़ाई करता है उस समय उसकी फेवरेबल दशा चलनी चाहिए। अगर वो नहीं चल पाती है तो व्यक्ति की जो पढ़ाई है वो फिर किसी और दूसरे क्षेत्र में होती है और वो सब जो योग बनते हैं वो रह जाते हैं। तो इस चीज का भी हमें पूरा देखकर संपूर्ण रूप से फिर हमें विश्लेषण करना चाहिए। मानसिक विशेषताएं यदि लग्न पर होता है ये कस्प या फिर चंद्रमा इसमें होता है, चंद्र राशि, तब भी इसका ऐसा प्रभाव पड़ता है। तो ये कुछ कुछ खास खास बातें थी जो हमने आपको इस योग में बताई। अब हमारा जो अगला है चौदहवां ही चित्रा नक्षत्र ही रहेगा, लेकिन इसका तीसरा और चौथा चरण तुला राशि में आता है, जिसका स्वामी शुक्र है। उसको हम आगे, आगे चलकर बातचीत करेंगे उसके बारे में और कुछ ज्ञान अर्जन करेंगे।
बहुत बढ़िया, बहुत ही आपकी हर वीडियो में मैंने हमेशा अनुभव किया कि सटीकता बहुत ज्यादा दे दी। एक एक पॉइंट जो मैं ऑब्जर्व करता हूँ कुंडलियों पे लगता है, और आशा करता हूँ कि जो विद्यार्थी वर्ग है या जिज्ञासु वर्ग है जो अपने चार्ट्स पे चीजें देखकर वेरीफाई कर सकते हैं, वो सभी इस वीडियो के माध्यम से बहुत कुछ सीख सकते हैं। मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। आदरणीय उत्तरा दीदी शिक्षा एवं कंसल्टेंसी दोनों विषयों में एक्सपर्ट हैं, और अभी पीछे उनका स्वास्थ्य खराब होने के कारण से हम केपी का कोर्स शुरू नहीं कर पाए थे। अभी हम पुनः उसके बारे में एक जल्दी ही वीडियो रिलीज करने वाले हैं। जो लोग केपी सीखना चाहते हैं वो मुझको या दीदी को डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हैं। इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नए विषय के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।